नमस्कार दोस्तों, मैं अजीत साहब का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल shahtak में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको batane wale hain कि आप pm kisan samman Nidhi yojana का फॉर्म अपने से कैसे फिलअप करें, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, उसके बाद दोस्तों एप्लीकेशन फिलअप करने के बाद कितने टाइम लगता है एप्लीकेशन को एक्सेप्ट होने में। तो वीडियो को पूरा देखें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट आए वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो दोस्तों इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है P M kisan dot G O V dot in को ओपन कर लें। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बैनर शो हो रहा है। उसके नीचे आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए और किसी प्रकार का बेनिफिशरी का स्टेटस चेक करना है, और पहले आपने आवेदन करवाया है तो आवेदन में किसी प्रकार का कोई गड़बड़ी हो तो उसको भी करेक्शन करने का आपको ऑप्शन मिलेगा। तो थोड़ा सा नीचे देख सकते हैं दोस्तों, तो आपके सामने यहाँ पे एक फार्मर कॉर्नर खुलेगा, जहाँ से आप यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, आप यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और आवेदन आपने करवाया है और आपका आधार कार्ड फेलुअर शो हो रहा है, यानी पेमेंट नहीं आ रही, तो आप यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। आप यहाँ से बेनिफिशरी का स्टेटस को चेक कर सकते हैं जिनका आपने आवेदन किया है कि उनका स्टेटस क्या है। और यहाँ पे दोस्तों अगर अपने से आपने आवेदन किया है तो आप यहाँ से उसका रजिस्ट्रेशन का डिटेल चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो अपने से आवेदन करेंगे और आपकी कोई डिटेल गलत हो चुकी है तो आपको यहाँ से अपडेट करने का ऑप्शन मिलेगा। तो पहले सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि आपको आवेदन फिलअप करते समय आपके जो आधार कार्ड में डिटेल है उसी को फिलअप करें। उसके बाद आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक होना बहुत ज़रूरी है, उसी में पेमेंट आपको रिसीव होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर न्यू फार्मर रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस शो होगा। यहाँ पे आधार नंबर फिल करना है और कैप्चा कोड को फिल करके कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस शो होगा, record not found with given details. तो आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन करवा दिया है तो आपके सामने यहाँ पे शो होगा कि दिस आधार ऑलरेडी रजिस्टर्ड। तो अगर आपने नहीं करवाया तो इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा। तो ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा, ग्रामीण का किसान या शहरी का किसान। अगर आपके पास गांव में ज़मीन है तो रूरल फार्मर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, और अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं और आपका ज़मीन जो शहरी क्षेत्र में है तो अर्बन फार्मर रजिस्ट्रेशन वाले पे क्लिक करके यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा यस या नो का। तो यस करेंगे तो दोस्तों आगे का प्रोसेस होगा, नो करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन यहीं से कैंसिल कर दिया जाएगा। तो यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। अब आपका आगे का प्रोसेस क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको अपना स्टेट चेक सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट फिल करना है, सब डिस्ट्रिक्ट फिल करना है, ब्लॉक फिल करना है और विलेज फिल करना है। विलेज वहीं का होना चाहिए दोस्तों जिस गांव में आपकी ज़मीन है। ये नहीं कि आपको अपना रेसिडेंशियल एड्रेस को यहाँ से फिल करें, यहाँ पे जिस गांव में आपकी ज़मीन है उसको फिल करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फार्मर का नाम, जेंडर, उसकी कैटेगरी और फार्मर टाइप, उसके बाद थोड़ा नीचे आईएफएससी कोड, बैंक कार्ड, पूरा डिटेल को फिल करना। चलिए फिल कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमारा मध्य प्रदेश स्टेट है, उसके बाद हमारा डिस्ट्रिक्ट सिंगरौली है, उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट भी हमारा सिंगरौली है, उसके बाद दोस्तों ब्लॉक जो है बैढ़न है, उसके बाद विलेज जो है उसको भी हम यहाँ से पूरा फिल कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको इस तरीके का पूरा डिटेल फिल कर लेना है। फिल कर लेने के बाद यहाँ पे अकाउंट नंबर फिल करना है और आईएफएससी कोड फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक जो बैंक नेम का ऑप्शन है उस पर जब क्लिक करेंगे तो बैंक का नाम ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट फॉर आधार वेरिफिकेशन के लिए, तो आप यहाँ से इस पर जब क्लिक करेंगे तो जो आपके सामने डिटेल्स होगा, क्योंकि दोस्तों जो आपने डिटेल फिलअप किया है वो डिटेल सेम होना चाहिए, क्योंकि आधार कार्ड में जो नाम है उसी को यहाँ पे आप फिलअप करें। उससे अगर अलग फिलअप करते हैं तो यहाँ पे वेरीफाई नहीं होगा और पेमेंट आपका रुक जाएगा। तो आपको यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा, यस आधार वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पे आपका अपना mobile number, date of birth और फादर का नाम फिलअप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे में ज़मीन की डिटेल्स को फिलअप करने का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे जो ज़मीन की डिटेल्स है, सिंगल एंड जॉइंट, सिंगल वाले में ऐसा व्यक्ति जो कि किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति के नाम पे ज़मीन हो, और जॉइंट वाले में ऑप्शन है कि आपके ज़मीन में अन्य कोई व्यक्ति भी हिस्सेदार हो, तो आपको सिंगल वाले पे क्लिक करना है जब आपके नाम पे ही ज़मीन हो अकेले में, और जॉइंट वाले पे आपको फिलअप करना है जब आपकी ज़मीन में कई और लोग के नाम पे ज़मीन हो। अब यहाँ पे एक ऐड का ऑप्शन मिलेगा, ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने रो बन जाएंगे जिसमें आपको सीरियल नंबर, खसरा और खाता नंबर और एरिया इन हेक्टेयर में फिलअप करने का ऑप्शन मिलेगा। तो उसके लिए हम आपको बता देते हैं कि आप खाता survey number और जो खसरा नंबर है उसको कहाँ से प्राप्त करेंगे। तो आपके ऋण पुस्तिका में दोस्तों खाता और खसरा दोनों नंबर मिल सकता है, और अगर नहीं मिलता है तो आप एमपी भूलेख की जो वेबसाइट है उसको ओपन करें। तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे एक फ्री वाले सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा खसरा विवरण नक्शा की प्रतिलिपि, वहाँ से आपको सेलेक्ट करने के बाद इस तरीके का विवरण होगा। यहाँ पे अपना जिला सेलेक्ट करें और यहाँ पे अपनी तहसील को सेलेक्ट करें। तहसील सेलेक्ट करने के बाद राजस्व निरीक्षक मंडल सेलेक्ट करें और अपनी गांव को सेलेक्ट करें। उससे पहले आपको अपना पटवारी हल्का नंबर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी पटवारी हल्का हो। उसके बाद आपको अपना गांव सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक नाम से और खसरा नंबर से। अगर खसरा नंबर पता है तो आपको खसरा नंबर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, और नाम से सेलेक्ट करना है तो नाम वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट करके नाम से ढूंढ सकते हैं। जैसा कि खसरा नंबर आपको पता है तो यहाँ पे एक खसरा नंबर सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से खसरा नंबर को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ पे दिखाए गए इस कैप्चा कोड को फिल करके यहाँ पे विवरण वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। तो जब आप उसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो इंटरफेस होगा दोस्तों, कुछ इस तरीके का रहेगा जहाँ पे आपका नाम और पूरी डिटेल्स होगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा देखे के नीचे खसरा बी वन नक्शा। तो जैसा कि जो खाता नंबर होता है दोस्तों वो बी वन में मिलेगा, तो आपको बी वन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने इस तरीके का यहाँ पे खाता नंबर, खसरा नंबर और एरिया इन हेक्टेयर का तीनों डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो सबसे पहले आपको खाता नंबर फिल करने के लिए बोला जा रहा है वहाँ पे इसको फिल करें। यहाँ पे खसरा नंबर और यहाँ पे एरिया इन हेक्टेयर जैसे जैसे लिखा है उसी को सेम उसी तरीके से यहाँ पे फिलअप कर दें। तो दोस्तों इस तरीके का आपको फिल करके ऐड करते जाना है और अगर अधिक नंबर से हैं तो इस तरीके से फिल करते जाएं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का एक ऑप्शन मिलेगा, ये आधार नंबर आपका एप्लीकेशन नंबर हो सक हो गया दोस्तों, आप उसको वहीं से ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये आपको पूरा ब्लैंक शो होने लगा। और जो दोस्तों खाता और खसरा नंबर्स होते हैं वो हर स्टेट का अलग-अलग वेबसाइट्स हैं, आप अपने अपने स्टेट की वेबसाइट को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।